हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हमारे YouTube channel dear friend student में आपका स्वागत है। यदि दोस्तों आप लोग गुणा नहीं लगा पाते हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना दोस्तों। दोस्तों इसमें बेसिक से थोड़ा हाई लेवल तक दोस्तों गुणा है। आप लोग अगर ये दोनों गुणा सीख गए तो आप लोग कभी गुणा लगाने में आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी दोस्तों। लेना है दोस्तों, आने वाले समय में आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। तो यहाँ दोस्तों क्या दिया है, 435 को 2 से हमें गुणा करना है। तो यहाँ दोस्तों 2 से हमें क्या करना है, 5 से गुणा करना है। ठीक, इतना क्लियर दोस्तों। तो 2 का पहाड़ा हम 5 बार पढ़ेंगे तो पढ़ लेते हैं, इससे आप दोस्तों लिख लेते हैं, इससे आपको कोई समस्या नहीं आएगी। तो 2 का पहाड़ा हम 5 बार लिखते हैं दोस्तों। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चक्कू आठ, दो पंचे दस। कितनी बार में दस आया है, पाँच बार में। पाँच बार में दस आया है तो पाँच दोस्तों बार में दस आया है तो दस का हम ये वाला जीरो यहाँ पे लिखेंगे। दस का पूरा पूरा दस नहीं लिख लेना है, नहीं तो गलत हो जाएगा। दस का जीरो ही हमें इकाई इधर का लिखना है, दहाई इधर का छोड़ देंगे। जब दोस्तों दशमलव के बाद, जैसे दस संख्या आई है, दशमलव के बाद नौ के बाद जितनी संख्या है वो दोस्तों दहाई में जाती है। इतना दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है। नौ के बाद जितनी संख्या आएगी, दस, ग्यारह, बारह, सौ जितनी आए वो दोस्तों सब दहाई में जाएगी। तो हमारा दहाई का दोस्तों जीरो है तो जीरो यहाँ लिख लेंगे। फिर दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। ऐसे दोस्तों आप लोगों को लगाना है सवाल। और दोस्तों क्या करना है, ऐसे स्टेप बाय स्टेप इधर को दोस्तों हम लोग लगाते हुए चलेंगे। तो दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चक्कू आठ। ज़्यादा हो रहा तो हम क्या करेंगे, तीन ही बार में इसको जाने देंगे। दो तिया छः, छः एक दोस्तों हमारा हासिल नहीं भूलना है, ये दहाई का तो छः और एक को मिला देंगे तो दोस्तों हम लोग सात ऐसे लिखते हैं। क्लियर दोस्तों, इतना क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दो यहाँ है और चार यहाँ है, तो दो का पहाड़ा हमें चार बार पढ़ना है। चलो पढ़ लेते हैं। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चक्कू आठ। कितनी बार में आया है, चार बार में, तो आठ आया है। अब हमारा कोई हासिल तो है नहीं, अगली कोई संख्या भी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसको आठ को पूरा पूरा आठ लिख देंगे यहाँ पे। जब कोई आगे कोई संख्या नहीं होती है तो हम लोग इसको पूरा पूरा लिख सकते हैं।
ये दोस्तों सवाल का रूल है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे दूसरे नंबर का क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है दोस्तों। पाँच पाँच सौ तेईस का गुणा दोस्तों हमें चार से करना है। तो हम पहली संख्या लेते हैं, पहली संख्या यहाँ पे है तीन दोस्तों। तो चार का पहाड़ा हमें क्या करना है, तीन बार पढ़ना है। तो दोस्तों से लिख लेते हैं, इससे आप लोगों को कोई समस्या नहीं आएगी। तो चार एक कम चार, चार दूनी आठ और चार तिहाई बारह। कितनी बार में बारह आया है, तीन बार में। तो तीन बार में बारह आया है, हमने पहले ही बता दिया। नौ के बाद जितनी संख्या है उसका दोस्तों हमें दोस्तों इकाई इधर इकाई इधर का लिखना है, दहाई इधर का छोड़ देना, वो अगली संख्या में दोस्तों हम लोग उसको जोड़ लेंगे। ठीक, इतना दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है। चलो दो आया है हमारा इकाई इधर का, तो दो को हम यहाँ लिखेंगे और दहाई इधर का दोस्तों हमारा एक बचा है। ठीक, इतना क्लियर दोस्तों। तो फिर हम क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इधर को लगाते हुए चलेंगे। तो चार का पहाड़ा दो बार पढ़ लेना है, तो चार एक कम चार, चार दूनी आठ, और हासिल हमारा कितना था, एक हासिल बचा हुआ था, तो वो भी इसी में जोड़ेंगे दोस्तों। तो आठ और एक को जोड़ेंगे तो कितना होगा, नौ होगा। नौ को दोस्तों यहाँ लिख लेंगे। ठीक, क्लियर दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, चार का पहाड़ा दोस्तों पांच बार पढ़ेंगे। तो चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, चार चक्कू सोलह और चार पंचे बीस। बीस दोस्तों अब हम क्या करेंगे, ये बीस आया है, अब अगली कोई संख्या है नहीं, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, लास्ट की संख्या जब हमारी आती है इधर की, तो हम क्या करेंगे, इसको पूरा पूरा लिख सकते हैं, क्योंकि अगर दोस्तों अगली कोई संख्या है नहीं तो उसको पूरा लिखेंगे। ठीक, इतना ध्यान रखना है दोस्तों आप लोगों को, मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। आराम से दोस्तों सवाल को देखते हुए अपने लोग चलेंगे और ध्यान से देखेंगे बिल्कुल बिल्कुल टाइम को दोस्तों। अगर आप लोग टाइम बर्बाद कर रहे हैं तो दोस्तों आप लोगों को सीखने को भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि दोस्तों खाली में वीडियो फटाफट बना दो और भाग जाओ, ऐसा नहीं दोस्तों, आराम से बिल्कुल दोस्तों देखेंगे सवाल को। यहाँ दोस्तों चौहत्तर सौ तिरपन को गुणा करना है हमें बयालीस से। तो ये सवाल दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे दोस्तों दो का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ेंगे। दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिहाई छः। कितनी बार में छः आया है, तीन बार में। तीन बार में आया है दोस्तों। ये अगर नहीं पता है तीन बार में आया है या चार बार में, तो आप लोग ऐसे लिख सकते हो, दो एक कम दो, दो दूनी चार। तो यहाँ दो दूनी आया है तो दो यहाँ लिखेंगे, फिर तीन दूनी छः, तो यहाँ तीन लिखेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों। अब तीन दूनी छः आया है, छः को यहाँ लिखेंगे और दोस्तों फिर हम क्या करेंगे, अगला स्टेप लेंगे। तो यहाँ दो का पहाड़ा हम पांच बार पढ़ेंगे। दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चक्कू आठ।
दो पंचे दस, कितनी बार में आया है? पाँच बार में। तो दोस्तों पाँच बार में आया है, पाँच का ये वाला जीरो इकाई इधर का यहाँ लिखेंगे। क्लियर दोस्तों? अब दहाई इधर का हमारा एक हासिल छूट गया है, वो हम अगली संख्या में जब हम संख्याओं को गुणा करेंगे तब आएगी, तब हम इसको उसी में जोड़ेंगे। इतना दोस्तों ध्यान रखना आप लोगों को। फिर दो का पहाड़ा हम चार बार पढ़ेंगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चक्कू आठ, और हासिल कितना था? एक, तो आठ और एक को मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? नौ। नौ दोस्तों हम लोग यहाँ लिख लेते हैं। क्लियर दोस्तों? अब फिर हम लोग क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इधर को लगाते हुए चलेंगे। फिर दोस्तों दो का पहाड़ा हमें सात बार पढ़ लेना है, या यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को पहाड़ा अगर आप लोगों को सौ तक या पचास तक पहाड़ा पता है या दस तक पता है तो आप लोग अगर टाइम नहीं है तो दोस्तों इसमें उल्टा भी कर सकते हो। इससे आप गुणा में दोस्तों उत्तर वही आएगा। तो सात दूनी चौदह, दोस्तों अगली कोई संख्या है नहीं तो चौदह दोस्तों चौदह हम लोग ऐसे लिखते हैं, ठीक, ऐसे लिखते हैं, ठीक। क्लियर दोस्तों? अब यहाँ पे देखने वाला सवाल है, अगली संख्या हम जब ले गए तो यहाँ दोस्तों क्रॉस का निशान लगा देंगे। क्लियर दोस्तों? फिर हम क्या करेंगे, चार का पहाड़ा पढ़ेंगे तीन बार। चलो पढ़ लेते हैं, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, चार चक्कू सोलह, कितनी बार में? चार तिहाई बारह, तो कितनी बार में आया? चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, बारह और दो को दोस्तों हम लोग यहाँ लिखेंगे, बारह आया है और एक हमारा दोस्तों हासिल में बचा, दहाई का दोस्तों हमारा हासिल में बचा, इतना दोस्तों ध्यान रखना है। फिर चार का पहाड़ा पांच बार पढ़ेंगे तो चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, चार चक्कू सोलह और चार पंचे बीस, बीस और एक को और मिला देंगे तो इक्कीस दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं, इक्कीस का हमें एक लिख लेना है यहाँ पे, ठीक, इतना ध्यान रखना है। फिर अगली संख्या हम स्टेप बाय स्टेप लेंगे, यहाँ चार है और यहाँ भी चार है, तो चार का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, चार चक्कू सोलह और दो को मिला देंगे तो दोस्तों हम लोग ऐसे अठारह लिखते हैं, ठीक। क्लियर दोस्तों? अठारह का आठ लिखेंगे और हासिल में हमारा कितना बचा? एक। फिर अगली संख्या हम ले लेते हैं, अगली संख्या हमारे पास सात है। अब चार का पहाड़ा पढ़ना है सात बार दोस्तों, तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, चार चक्कू सोलह, चार पंचे बीस, चार छंग चौबीस, चार सत्तो अट्ठाईस। कितनी बार में आया है? सात बार में, अट्ठाईस। दोस्तों अट्ठाईस हम ऐसे लिखते हैं, सॉरी दोस्तों अट्ठाईस ऐसे लिखते हैं, अट्ठाईस। और दोस्तों हासिल में हमारा कितना बचा था? एक बचा था, तो अट्ठाईस एक को मिला देंगे तो कितना हो जाएगा? उनतीस। उनतीस दोस्तों हम लोग ऐसे लिखेंगे पूरा पूरा, अगली कोई संख्या है ही नहीं तो हम लोग पूरा पूरा उनतीस लिख लेंगे। क्लियर दोस्तों? अब इसको दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जोड़ लेंगे, क्योंकि लास्ट जब कोई संख्या बचेगी नहीं तो हम लोग क्या करेंगे, इसको जोड़ लेंगे। ठीक दोस्तों, यहाँ छः है, यहाँ क्रॉस का निशान है, तो इसके मतलब हमारा क्रॉस का निशान कुछ भी नहीं होता, जीरो होता है। क्लियर दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों जीरो है और यहाँ पे दो है, तो हम क्या करेंगे, दोनों को दोस्तों जोड़ेंगे तो जीरो का कोई मान्य नहीं होता है, तो हम दो ही लिखेंगे। क्लियर दोस्तों। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, यहाँ नौ है और यहाँ पे एक है। यहाँ पे दोस्तों सवाल देखने वाला है, तो नौ एक को मिला देंगे दस हो जाएगा। दोस्तों दस तो पूरा पूरा लिख नहीं सकते, दस का जीरो लिखना है, हासिल हमारा एक बचा। क्लियर दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ चार है और यहाँ आठ है, चार और आठ को मिलाएंगे तो बारह होगा, बारह एक को मिला देंगे तो तेरह होगा। तेरह दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं, तेरह का हमें ये वाला तीन यहाँ लिखना है, ठीक, और हासिल हमारा कितना बचा एक। अब यहाँ पे दोस्तों फिर देखने वाला सवाल है, हासिल में जब बच्चे ज़्यादातर गलती कर देते हैं, एक यहाँ है और नौ यहाँ है, तो नौ और एक को मिला देंगे दस हो जाएगा, और हासिल हमारा कितना था एक, तो दस एक ग्यारह, ग्यारह का एक लिखेंगे, हासिल फिर हमारा एक बचा। यहाँ दो है और अगली कोई संख्या है ही नहीं, तो दो एक हासिल मिलाएंगे तो तीन हो जाएगा। तो दोस्तों तीन हम ऐसे लिखेंगे। फिर दोस्तों हम लोग इसको नीचे एक लकीर खींच देंगे, इससे हमारा यही हमारा आंसर आया। अगले सवाल के लिए बढ़ते हैं, ये कंप्लीट हो गया दोस्तों। यहाँ सवाल दे रखा है दोस्तों तिरासी सौ पैंसठ को हमें छिहत्तर से गुणा करना है, तो हम पहली संख्या से देखेंगे, छः का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे तो छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस। तीस दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं, तीस, तीस का हमें जीरो लिख लेना है, ठीक, जीरो लिख लिया अब हमने। अब फिर हम अगली संख्या लेंगे दोस्तों, छः का पहाड़ा छः बार पढ़ेंगे तो छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, छः छः छत्तीस और तीन को मिला देंगे दोस्तों तो हम लोग छत्तीस और तीन को मिला देंगे दोस्तों उनतालीस हम लोग ऐसे लिखते हैं, ठीक। उनतालीस का नौ यहाँ लिख लेना है और तीन हमारा हासिल बचा दोस्तों। फिर छः का पहाड़ा तीन बार पढ़ लेना, तो छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह और अठारह और तीन को मिला देंगे दोस्तों तो इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस का दोस्तों एक हम लोग लिखेंगे, हासिल हमारा कितना बचा दो दोस्तों। फिर हम छः का पहाड़ा आठ बार पढ़ लेंगे दोस्तों, छः का पहाड़ा आठ बार पढ़ेंगे तो छः एक कम यहाँ लिख लेते हैं दोस्तों, लिख लेते हैं, इससे आप लोगों को कोई समस्या नहीं बचेगी।
तो छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, छः छः छत्तीस, छः अट्ठो बयालीस, छः अट्ठो अड़तालीस और दो को मिला देंगे मिला देंगे तो कितना हो जाएगा पचास दोस्तों। क्लियर दोस्तों। अब हम ये वाली संख्या लेंगे तो यहाँ क्रॉस का निशान लगाएंगे। फिर सात का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे तो सात पचे पैंतीस, पैंतीस दोस्तों आया, पैंतीस का पाँच लिखेंगे, हासिल हमारा तीन दोस्तों बचा तीन, ठीक तीन बचा है। फिर सात का पहाड़ा छः बार पढ़ेंगे तो सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, बयालीस और तीन को मिला देंगे तो हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस का पाँच लिखेंगे दोस्तों, ठीक। हासिल हमारा कितना बचा चार दोस्तों, चार हासिल बचा। फिर दोस्तों क्या करेंगे, सात का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, इक्कीस और चार को मिला देंगे तो पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं, ऐसे पच्चीस लिखेंगे, पच्चीस का पाँच लिखेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे दो हमारा हासिल, हासिल बचा। फिर सात का पहाड़ा आठ बार पढ़ लेंगे तो सात सत्ती उनचास, सात अठो छप्पन और दो को मिला देंगे छप्पन और दो अट्ठावन, अट्ठावन दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं अट्ठावन, ठीक क्लियर दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, इसको दोस्तों जोड़ लेते हैं क्योंकि अगली कोई संख्या है ही नहीं तो हमें जोड़ना पड़ेगा, तो जोड़ लेते हैं, क्या समस्या है। यहाँ जीरो है और यहाँ भी जीरो, क्रॉस का निशान इसके मतलब जीरो, क्योंकि इसका कोई महत्व नहीं होता है। यहाँ नौ है और यहाँ पाँच है, नौ और पाँच को मिला देंगे तो चौदह हो जाएगा। चौदह दोस्तों हम लोग ऐसे लिखते हैं, चौदह को, चौदह का चार लिखेंगे, क्लियर दोस्तों। यहाँ एक है और यहाँ पाँच है तो एक और पाँच को मिला देंगे तो छः हो जाएगा, छः एक सात दोस्तों, सात हम लोग ऐसे लिखते हैं। फिर यहाँ जीरो है और यहाँ पाँच है तो पाँच ही लिखेंगे। फिर अगली संख्या पाँच है और नीचे आठ है तो आठ और पाँच को मिला दोगे तो तेरह होगा, तेरह का तीन लिखेंगे, हासिल हमारा एक बचा, ठीक। और यहाँ पाँच है और इसमें एक जोड़ देंगे तो छः हो जाएगा। इतना क्लियर दोस्तों, यही हमारा राइट आंसर हो गया। तो दोनों सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण थे। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी तो दोस्तों आप लोग कमेंट जरूर कर दिया करें, इससे दोस्तों हमको कुछ कमेंट जरूर कर दिया करें, इससे आप लोगों का कोई नुकसान होने वाला नहीं है। और वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे आने वाली वीडियो आप लोगों को बहुत।